हेलो फ्रैंग्स स्वागरत ते आपका एनिंग फोलियो में जैसा कि आप जानते हैं हमारे इञामें सिडborg मेंट के चलते हमारे स्टॉक मार्कट में काफी उतार चलात हम آने वाले समय में देख सकते हैं तो की के जो एक दो मेने का समय है वो काफी उतार चडाव से भरा हुआ रहेगा stock market के लिए और इसी volatility का भी फाइदा हम उठा सकते हैं अगर अच्छी company में हम invest करते हैं और अच्छी price range में अगर हम किसी अच्छी company में invest करें तो जरूर हम अच्छा मुराफा कमा सकते हैं अज के इस वीडियो में हम ऐसी ही पांच कमपनियों के बारे में उनके प्राइस रेंज को लेकर आए हैं आपके लिए साथ ही अगर आप में मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं एसी ही एक पहली कमपणी है श्री सेमेंट लिमिटेड जो कि श्री सेमेंट की हम कहा सकते हैं राजा कमपणी है बहुत ही अच्छा नेट प्रॉफिट मार्जिन है राजा मतलब नेट प्रॉफिट के टर्म में बोल रही हूँ अगर इस कमपनी का शेयर हम 14,000 के एराउंड हम और खरीच सकते हैं तो हमें आने वाले समय में हम लगभग 22,000-23,000 का रेंज हम इस कमपनी से एक प्रेकर सकते हैं एक वेपको इंडिया कमपणी है और बहुत ही अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड इस कमपनी का रहा है इस कमपनी का शेयर हम बहुत ही अच्छे प्राइस रेंग म अगर 5,300 चे लेकर 5,800 के रेंज हमें इस प्रेटिलिटी में देखने को मिलती है तो जरूर हमें इस कमपनी में अपना कुछ होर्लिंग बनानी चाहिए और लगभग 8,000-9,000 का प्राइस रेंज हमें आने वाले 18 महीने या 24 महीने में देखने को जरूर मुल सकता है ऐसी ही अगर हमें इस कमपनी के स्टॉक को खरीदे तो लगभग एक साल या और देखने को मिल सकता है ऐसी ही एक इलेक्रिक की कमपनी है है हेरल्स इंडिया लिमिटेड बहुत ही तेजी से अग्रेसिबली ग्रो कर रही है इसने अभी एक और कमपनी को अक्वायर भी किया है इंडिया का फ्यूचर जरूर ब्राइट है हम यह कह सकते हैं और इस कमपनी को अगर हम 500-500 का रेंज थोड़ा सा मुश्किल लगता है लेकिन अगर यह मिल जाए हमें रेंज तो जरूर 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 इस कमपनी में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए आने वाले समय में 900-1000 का जरूर ही हमें देखने को मिल सकता है साथ ही अमराजा बैटरी बैटरी शेत्र का भी एक शेर हमें जरूर अपने पॉर्टफोलियों में रखना चाहिए जैसा कि आप जानते हैं एलेक्ट्रिक की वीकल्स आने वाले हैं हमारे इंडिया में एक टर्न आराउंड आ रहा है और इंडिया में और आटरी की शेत्र में तो बैटरी की कंपनियों को जरूर फायदा मिलेगा इसका तो अमराजा बैटरी एक बैटरी शेत्र की दिगज़ गमतिनी है इसका अगर आप देखे तो रेंच लगभग 6-900 करेंगे लगभग 3 साल से इसी प्राइस में में बहुं रह पर इसका प्रॉफिट रेंगलरली बढ़ रहा है तो और रिवेन्यों बढ़ रहा है तो लगभग 600-700 की बीच में करेंगे इंटर इस कंपनी में होते हैं तो लगभग 2 सार में हमें साड़े 900-200 का रहें को जरूर देखने को मिल सकता है तो यह थी 5 कंपनियां जिनमें हमें लगभग एक अच्छा वोलिंग बनाना चाहिए और अच्छा मुनाफ़ा हम जरूर इन कंपनियों से कमा सकते हैं साथ ही साथ मैं एक बात और आपको यहां पर बता दू यह जो भी कंपनियों की हमने चर्चा की यह एक या दो साल वाली कंपनियां नहीं है यह कंपनी आप 5 से 10 साल कर होल्ड करते हैं तो आप बहुत अच्छा मुनाफ़ा इस कंपनी से कमा सकते हैं अगर आप हिस्टोरिकल प्राइस को एनलाइज करें किसी भी अठीठा कंपनी का तो आप डानेंगे कि एक साल या दो साल या तीन साल कर रुटन हो सकते उसका 20 परसेंट या 30 परसें तो आप शायद आप पाएंगे कि 500 गुना रिटन दिया या 1000 परसेंट का रिटन उस कंपनी इन में दिया तो वैसे ही मैं बात कर दी हूं कि ये कंपनी आप अगर आप 10 साल के लिए होल्ड कर सके तो बहुत ही अच्छी विल्ट विल्डर इस कंपनीया साबित हो सकती हैं तरीके से जान सकते हैं डिटेयर अनालिसिस देख सकते हैं सेभी के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ये मेरी कोई रेकमेंडेशन नहीं है बाइंग या सेलिंग की आपको अगर किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो अपने एड्वाइजर से जरूर सलाह ले और उसक ये ओर वाचिक मेरीओ